Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगी कि kalanchoe या kalanchoe को जो है कटिंग से कैसे लगाया जाता है। ये कुछ मैंने kalanchoe के प्लांट जो है रिसेंटली नर्सरी से परचेज़ किए हैं, जो कि चार डिफरेंट कलर्स के हैं। आप देख सकते हैं उनके फूल ये काफ़ी कलर्स में आते हैं और काफ़ी सुंदर लगते हैं एक साथ जब बंचेस में फ्लावर्स इसके खिलते हैं। आज हम इसे कटिंग से लगाएंगे और कुछ लीव्स भी जो है हम इसके प्रोपागेशन करेंगे। तो आइए फ्रेंड देखते हैं लगाना कैसे। इसे लगाने के लिए मैंने ये ढाई इंच साइज़ का जो है प्लास्टिक का पोट लिया है, जिसमें कि ड्रेनेज होल बने हुए थे, जिसे मैंने कवर किया है टूटे कड़े के टुकड़ों से। कटिंग्स को कट करने से पहले हम जो है Seizer को जो है Sterilize करेंगे। Sterilize करने के लिए मैंने हाइड्रोजन पेरोक्साइड लिया है और ये होम ग्रोन Cotton है। इसको कैसे ग्रो करना है उसकी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप वहाँ से देखकर घर पर ही इसे ग्रो कर सकते हो। दस इंच साइज़ के पोट में जो है इजीली Cotton लग जाते हैं। ये न्यू Seizer है, फिर भी हम इसे Sterilize करेंगे। अगर आप ओल्ड Seizer ले रहे हो तो Sterilize ज़रूर करें, ताकि जो है प्लांट में कोई भी डिसीज़ ना लगे, क्योंकि आपने उसे जो है कहीं यूज़ किया होगा, रस्ट होगा तो प्लांट ख़राब हो सकता है। तो जो है हम कुछ बूंदें लेंगे हाइड्रोजन पेरोक्साइड की। इस तरह से जो है आपको Cotton में जो है कुछ बूंदों को निकाल लेना है और जो है इस तरह से साफ़ करना है Seizer को। Seizer को साफ़ करने के बाद ही यूज़ करें, ताकि जो है कोई प्लांट में रोग ना लगे, सड़न ना हो। तो इस तरह से जो आप अच्छे से क्लीन कर लेंगे। आप जो है Seizer को वॉश भी कर सकते हो Dettol से। इस तरह से जो है Sterilize करने के बाद आपको कटिंग लेनी है। कटिंग आपको किस तरह से लेनी है, तो जो दो लीफ होते हैं उसके आधा इंच नीचे जो है आपको कट करना है। तो मैं आपको दिखाती हूँ कैसे कट करना है। किसी एक कटिंग को हम निकालेंगे। इस तरह से देखिए आपको कटिंग को जो है काट लेना है। बॉटम की जो लीफ है उसे निकाल लेना है, क्योंकि रूट्स जो है लीफ नोड से ही निकलेगी। ये जहाँ से लीफ उगे वहाँ से जो है रूट्स निकलती है। तो इस तरह से जो आपको निकाल लेना है और इन लीव्स को जो है आपको ग्रो करना है। इससे भी आप इसे उगा सकते हो। उगाने से पहले जो है फ्लावर कट करते हैं, लेकिन हम फ्लावर्स कट नहीं करेंगे। हम जो है इस प्लांट की भी कटिंग लेंगे। तो मैं दिखाती हूँ आपको कि कैसे कट करनी है, नज़दीक से दिखाती हूँ। ये देखिए, ये जो दो लीफ है उसके बिल्कुल आधा इंच नीचे जो है आपको कट कर लेना है। Seizer आपको शार्प यूज़ करना है। और ये जो दो लीफ है उसे निकाल लेंगे, क्योंकि यहीं से जो है जड़ें निकलेगी, तो सावधानी से आपको निकालना है। इस तरह से आप निकाल लेंगे।
दूसरे भी लीफ को मैं निकाल कर बताती हूँ, ये देखिए। और इस पोर्शन को जो है आपको ड्राई करना है, अच्छे से इसे आपको ड्राई करना, मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ। ये जैसे आपका पोर्शन दिख रहा है ये अभी गीला है ना, तो अगर आप ऐसे ही लगा दोगे तो इसमें जो है सड़न हो सकती है। और ये देखिए प्रॉपर कट भी नहीं है, तो इसे अगर आप ड्राई करोगे और लगाओगे तो ये जो है अच्छे से ग्रो होगे, सड़न नहीं होगी इनमें, और रूट्स भी जो है आपको अच्छे से देखने मिलेगी, जल्द देखने मिलेगी। अगर सड़ेगा तो फिर से आपको कट करना पड़ेगा और फिर से लगाना पड़ेगा। तो इस पोर्शन को जो है अच्छे से ड्राई कर ले, कैलस कर ले, इंडोर आपको जो है ड्राई कर लेना है इसे, और उसके बाद जो है आपको लगाना है। जैसे कि ज़ख्म सूख जाता है वैसे ही ये सूख जाने चाहिए।
फ्रेंड, कट पोर्शन जो है अच्छे से ड्राई हो चुका है, हील हो चुका है। ये देखिए जैसे कि ज़ख्म सूख जाता है वैसे ये सूख गया है। यहाँ पर लीफ में भी देखिए, तो लीफ को लगाने के लिए जो है मैं इस स्ट्रेनर का यूज़ कर रही हूँ। और कटिंग्स को लगाने के लिए जो मैं मिक्स बनाने वाली हूँ उसमें मैंने लिया है सॉइल। ये रेड सॉइल है जो कि बेकार पड़ी हुई थी, तो इसका मैं यूज़ करने वाली हूँ। वैसे मैं रेड सॉइल यूज़ नहीं करती हूँ, लेकिन मैं एक एक्सपेरिमेंट के लिए जो है इन्हें यूज़ कर रही हूँ। और ये होममेड कोकोपीट है जिनकी मैंने खुद बनाया है घर पर ही, नारियल से। एक नारियल से जो है इतनी सारी कोकोपीट निकली हुई है। इसे कैसे बनाना है उस पर मेरी वीडियो है, आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में जो है मिल जाएगी, तो आप भी जो है घर पर कोकोपीट इस तरह से बना सकते हो। तो आइए फ्रेंड देखते हैं ना लगाना कैसे है। आ, कटिंग्स को लगाने के लिए हम 50% कोकोपीट का यूज़ करेंगे और 50% जो है रेड सॉइल का यूज़ करेंगे। और लीव्स को जो है हम प्लेन कोकोपीट में लगाने वाले हैं, सिर्फ कोकोपीट का यूज़ करने वाले हैं। आप चाहो तो मार्केट से भी जो है कोकोपीट परचेज कर सकते हो।
तो ये मैंने भर दिया है इसे, और कटिंग्स को हम लगा लेते हैं। कटिंग्स को हम इस पोट में लगाने वाले हैं, ढाई इंच साइज़ के पोट में, और लीव्स को जो है हम इस स्ट्रेनर में लगाने वाले हैं जो कि यूज़ नहीं था, ऐसे ही बेकार पड़ा था, तो लगा लेते हैं। इस पोर्शन को जो है आपको जो है कोकोपीट के अंदर रखना है, वहीं से जो है पप निकलेंगे। कटिंग्स को जो है आपको आधा इंच जो है, अ, सॉइल में लगाना है, वो मैं बताना भूल गई थी। तो इस तरह से लगाना है और लीव्स को जो है आप इस तरह से लगाएं। आप कोई डिज़ाइन बना सकते हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कैसे भी आप लगाएं, बस जो बॉटम पोर्शन है वहाँ से जो है पप निकलता है तो उस पोर्शन को जो है आपको कोकोपीट के अंदर रखना है। हल्का सा जो है कोकोपीट के अंदर होना चाहिए। इस तरह से आप लीव्स रखेंगे, मोटे मोटे लीव्स लेंगे तो अच्छे से जो है आपको पप निकलते हुए नज़र आएंगे। पतले जो लीव्स होते हैं वो जो है ख़राब हो जाते हैं, तो मोटे अच्छे हेल्दी लीव्स लीजिए जिससे कि आपको जो है, हाँ, इसकी ग्रोथ भी अच्छी मिले। सारे जो है लीव्स जो है आपको ग्रो होते हुए नज़र आएंगे। इसे हम सेंटर में लगा लेते हैं और अब पानी दे देंगे।
मॉइस्चर जो है अच्छे से बनाए रखना है, लेकिन ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। अगर ओवर वाटरिंग करोगे, ज़्यादा जो है गीला गीला रखोगे तो ये जो है गलने सड़ने लग जाएगी, क्योंकि ये succulent है और succulent के अंदर जो है पानी स्टोर होता है स्टेम्स में, लीव्स में, तो जो है आपको ज़्यादा पानी नहीं देना है, लेकिन ड्राई भी ना होने दें। और ये विंटर में लगाए जाते हैं तो मॉइस्चर अच्छा बना रहता है, तो आप देखकर जो है पानी दीजिए इसे। और इसे आपको रखना कहाँ है, तो आपको इसे ऐसी लोकेशन पर रखना है जहाँ पर बहुत ज़्यादा तेज़ धूप ना आए, लेकिन विंटर में जो है ज़्यादा तेज़ धूप नहीं होती है, तो आप इसे जो है फुल सन में भी रख सकते हो। फ्रेंड्स, आज हम चेक करेंगे कि रूट्स आई है या नहीं। तो ये देखिए रूट्स आना शुरू हो चुकी है। अब ये जो मिक्स है वो मिक्स वो वाला मिक्स नहीं है जो मैंने आपको बताया था। ये मिक्स है एक part cocopeat, half part sand, half part vermi compost और टीस्पून फंगीसाइड मिक्स। इस मिक्स में जो है बीजों का जर्मिनेशन तो अच्छा मिलता ही, लेकिन कटिंग भी जो है बहुत ही अच्छे से ग्रो होती है। ये आप देख पा रहे हो कि सभी कटिंग्स में जो है रूट्स आना शुरू हो चुकी है और मैंने फ्लावर्स भी कट नहीं किए और फ्लावर्स भी जो है खिल रहे हैं। तो आप बिना फ्लावर्स कट किए भी इसे लगा सकते हो। और इस मिक्स का यूज़ करें, इस मिक्स का यूज़ करने से जो है आपको हमेशा जो है रिज़ल्ट अच्छे मिलेंगे। मिट्टी में जो है रिज़ल्ट मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं मिला, तो वो एक्सपेरिमेंट जो है फेल हो चुका है। तो आप मिक्स जो है चेंज करें, बाकी जो है इसे लगाने का तरीका बिल्कुल सेम है, जैसे मैंने बताया आपको वैसे ही नहीं लगाना है, लेकिन मिक्स जो है आपको ये वाला यूज़ करना है। अब हम इसका रिज़ल्ट देखते हैं। तो ये देखिए इसमें जो है रूट्स नहीं आई है, इसमें भी नहीं आई है। और मैं दिखाती हूँ आपको, ये देखिए इसमें भी रूट्स नहीं आई है। अब इसे चेक करते हैं। हाँ, इसमें जो है रूट्स आना शुरू हो चुकी है। ये देखिए छोटी सी रूट्स। ये जो है होममेड कोकोपीट है, तो होममेड कोकोपीट को जो है अच्छे से डिकम्पोज कर लेना चाहिए था, थोड़ा और वेट करना चाहिए था तो रिजल्ट जो है ज़्यादा अच्छा मिलता। लेकिन आप जो है जो मिक्स मैंने बताया कोकोपीट, सैंड, वर्मी कंपोस्ट और टीस्पून फंगीसाइड पाउडर मिक्स, वो यूज़ करें, उसमें जो है आपको रिजल्ट इससे बेहतर मिलेगा। तो ये दूसरा लीफ है, उसमें भी जो है रूट्स आना शुरू हो चुकी है, इसे भी हम लगा देते हैं। इसमें बढ़ने देंगे इन लीव्स को, और जब इनमें पप्स आ जाएंगे तब हम इन्हें सेपरेट करेंगे और एक सिंगल पोट में लगाएंगे। आप बड़े पोट में भी ज़्यादा कटिंग्स लगा सकते हो। तो ये देखिए इस तरह से जो है पप निकलते हैं। इस स्टेज पर जो है आप इसे सेपरेट भी कर सकते हो, या अगर डेप्थ जो है ज़्यादा है स्ट्रेनर की तो जो है आप इसे और बढ़ने दे सकते हो। जब एक प्रॉपर कटिंग हो जाए दो से तीन इंच साइज़ की, तब आप इसे रिपोर्ट करें। ये आप पर है, लेकिन आप चाहो तो इस स्टेज पर भी जो है इसे रिपोर्ट कर सकते हो।
तो फ्रेंड्स बहुत ईजी है इन्हें ग्रो करना, आप भी ट्राई ज़रूर करें और मुझे बताएं कि आपको रिज़ल्ट कैसा मिला। कमेंट सेक्शन में आप जो है मुझे आपका रिज़ल्ट बता सकते हो। तो फ्रेंड्स आप भी ग्रो करें और वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। Thank you for watching friends, happy gardening. आपका दिन शुभ रहे।